सीएम जयराम ठाकुर के गृह क्षेत्र के बागवान एंटी हेलगन लगने का इंतजार कर रहे हैं। बागवानों का कहना है कि एंटी हेलनेट से सेब के पौधों की सही ग्रोथ नहीं हो रही है। बागवानी मंत्री ने जल्द सराजघाटी सहित मंडी, कुल्लू और शिमला जिला में 20 एंटी हेलगन लगाने की बात कही है। वहीं मौसम की मार के कारण प्रदेश सहित सराजघाटी में भी सेब का उत्पादन कम होता जा रहा है। हिमाचल प्रदेश के शिमला जिला में जहां सेब का सीजन शुरू हो गया है, वहीं मंडी जिला की सराजघाटी का सेब 10 अगस्त तक मार्केट में पहुंचने की उम्मीद है। अधिकतर सेब की फसल तैयार हो चुकी है और अब इसे मार्केट पहुंचाने का काम शुरू होने वाला है, लेकिन प्रदेश सहित मंडी जिला में भी सेब की काफी कम पैदावार हुई है। बागवान बता रहे हैं कि इस बार मात्र 25 से 30 प्रतिशत पैदावार ही हुई है और कम पैदावार के लिए मौसम की मार सबसे बड़ा कारण मानी जा रही है। समय पर बर्फबारी न होना और काफी कम बर्फबारी होना इसकी मुख्य वजह है। वहीं घाटी में बीते कुछ वर्षों से जलवायु परिवर्तन के कारण भी सेब की पैदावार घटती जा रही है। घाटी से जहां हर वर्ष 1500 से 2000 ट्रक मार्केट पहुंचते थे, वहीं अब मात्र 250 से 300 ट्रक ही निकलने की उम्मीद है। कम पैदावार को देखते हुए घाटी के बागवानों ने कर्ज के ब्याज में माफी की गुहार भी राज्य सरकार से लगाई है। वहीं इस वक्त सराजघाटी के बागवान यहां एंटी हेलगन का इंतजार कर रहे हैं। मौसम की मार से बचने के लिए सरकार ने बागवानों को एंटी हेलनेट की सुविधा सब्सिडी पर मुहैया करवाई है, लेकिन बागवान अब इस तकनीक को नकारते हुए नजर आ रहे हैं। बागवानों के अनुसार इससे सेब के पौधों की सही ढंग से ग्रोथ नहीं हो रही है और सेब का पौधा ऊपर जाने की बजाय नीचे की तरफ मुड़ रहा है। इन्होंने सरकार से सराजघाटी में जल्द से जल्द एंटी हेलगन स्थापित करने की गुहार लगाई है।
दूसरी सालों की अपेक्षा में पच्चीस परसेंट सेब है और अभी मार्केट में सेब जाएगा नहीं, अभी तो कच्चा मेरे ख्याल में पंद्रह अगस्त के बीच में जाना सेब जाएगा। सेब का इस साल जो मेन रीज़न रहा तो ड्यू टू ओला की वजह भी रहा और नंबर दो उसको चिलिंग का आवर भी नहीं मिल पाया प्रॉपर प्रॉपर चिलिंग आवर, क्योंकि सेब को चिलिंग आवर मिलना चाहिए। प्रॉपर बर्फ नहीं गिरी इस साल, स्नोफॉल तो बहुत कम हुआ, ये भी कारण रहा। बाकी फ्रूट तो बहुत कम है इस साल, बहुत कम है। मतलब ऑल ओवर हिमाचल में ये पच्चीस परसेंट सेब है इस साल, हमारे भी यहाँ पच्चीस परसेंट सेब होगा कम से कम, बस ऊपर सेब होगा।
पचहत्तर परसेंट कम है अभी पैदावार,
कम, हाँ पच्चीस परसेंट कम है पैदावार,
यानी कि नुकसान घाटे में है इसमें।
हाँ घाटे में नुकसान है।
लोग जो है केसीसी की हुई है लोगों ने, उधर से जो है वहाँ निकालते हैं और उसमें डालने के लिए कोई साधन नहीं है। हम सरकार से ये चाहते हैं कि उसमें कोई हेल्प की, की जाए, ब्याज में जो कटौती की जाए और लोगों के हालात बहुत ख़राब है। जैसे हमने ये नेट लगाई है, इस नेट से तो बहुत इसमें तो लोगों का और भी खर्चा हो रहा है, जैसे खरीदने का तो हो ही रहा है, उसके बाद लगाने का भी हो रहा है और निकालने का भी हो रहा है, वो डबल खर्चे में जो है लोग इसमें आ रहे हैं। तो हम ये चाहते हैं कि बागवानी में जो है इसमें हेलगन का बहुत अति लगना जरूरी है।
अब नेट का करते हैं तो नेट में हमारा पौधा जो है डेवलप नहीं हो रहा है, नीचे की तरफ जा रहा है, क्योंकि जब पौधा उठेगा तो उसकी टहनियां जो है ऊपर से जो है मुड़ जाती है नेट के अंदर, तो इससे जो है माइट का और दूसरा प्रकोप भी इसमें बहुत बढ़ रहा है। नेट तो है अभी, उससे अच्छी अगर ये नेट ये जो गन का हो रहा है तो हम सरकार के बहुत धन्यवादी हैं कि ये जो है इस पे आ रहे हैं। तो अगर ये पैटर्न अच्छा कामयाब होता है तो बागवानों के लिए एक बहुत बड़ी खुशखबरी ये सरकार की तरफ से हम धन्यवादी हैं कि ये हो रहा है।
सराज घाटी के बागवानों की समस्या को लेकर जब बागवानी मंत्री महेंद्र ठाकुर से बात की गई तो उन्होंने बताया कि केंद्र सरकार से 20 एंटी हेलगन के लिए धनराशि मंजूर करवा दी गई है। यह एंटी हेलगन मंडी, कुल्लू और शिमला जिलों में लगाई जाएँगी ताकि बागवानों को मौसम की मार से बचाया जा सके।
एंटी हेल गन पहले एक एंटी हेल गन लगी थी वहाँ खड़ा पत्थर में। हमने 20 हेल एंटी हेल गन के लिए जो है भारत सरकार के किसी मंत्रालय से धनराशि जो स्वीकृत करवा रखी है और वो एंटी हेल गन जो है वो मैक्सिमम हमारा मंडी जिला का ऊपर ऊपर का क्षेत्र, हमारा कुल्लू जिले का क्षेत्र और कुछ शिमला जिले का क्षेत्र में ही हम उन एंटी हेल गन को लगाएँगे ताकि वहाँ हमें एंटी हेल नेट जो है ना लगानी पड़े। जो एंटी हेल नेट लगी हुई है उसकी भी जो सब्सिडी है वो माननीय मुख्यमंत्री ने बढ़ा दी है और हम जितनी भी एंटी हेल नेट लगी है हम सबको जो है सब्सिडी का राशि देने जा रहे हैं।
आपको बता दें कि मंडी जिला की सराज घाटी ही एक ऐसा इलाका है जहां सेब की पैदावार काफी बड़े स्तर पर होती है। हालाँकि जिला के दूसरे इलाकों में भी सेब के बागीचे हैं, लेकिन वहां इतनी पैदावार नहीं होती है। यही कारण है कि घाटी के बागवान सरकार से ढेरों उम्मीदें लगाए बैठे हैं। Bureau report, pole star TV, Mandi.